ये नुस्खा बालों का झड़ना एक ही बार में रोकेगा, बालों को बहुत ही ज़्यादा लंबा, घना, मोटा और चमकदार बनाएगा, झड़े बालों को दोबारा से उगा देगा। हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Ayurved के health and beauty secret में। गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपके साथ एक ऐसा हेयर ग्रोथ मास्क शेयर कर रही हूँ जो सिर्फ आपके बालों की लेंथ को ही नहीं बढ़ाएगा बल्कि आपके बालों की थिकनेस को भी इंप्रूव करेगा। बहुत ज़्यादा हेल्पफुल इंटरेस्टिंग वीडियो है, सो प्लीज़ फटाफट से वीडियो लाइक कर दें, अभी वीडियो लाइक कर दें। चैनल पर पहली बार आए हैं तो जल्दी से चैनल SUBSCRIBE करके बेल आइकन को दबा दें, ऑल ऑप्शन को भी जरूर सेलेक्ट करें ताकि आपको हमारे सभी नई वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिलती रहे और आप हमारी सारी वीडियोज़ को देखते रहें। इसके अलावा आपका कोई भी सवाल है तो प्लीज़ हमें कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। सो गाइस, चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड, आज के हेयर मास्क को बनाने के लिए मैंने यहाँ पर लिया है मेथी दाना। दो चम्मच मेथी दाना मैंने लिया है। तो आप चाहें तो दो चम्मच मेथी दाना को इस तरह से लेकर आप रात भर के लिए पानी में भिगो दें। मेथी दाना में प्रचुर मात्रा में पोटेशियम होता है, प्रोटीन होता है, जो हमारे डैमेज बालों को रिपेयर करता है, हमारे झड़े बालों को रिस्टोर करता है यानी फिर से उगाता है और हमारे बालों की लंबाई को भी तेज़ी से बढ़ाता है। नाजुक, पतले, कमज़ोर बालों को भी मोटा बनाने में मदद करता है, सर का गंजापन दूर करता है। मेथी बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होती है हमारे बालों के लिए, बहुत सारे पोषक तत्व और मिनरल से भरपूर होती है। तो यहाँ पर एक बड़े गिलास मैंने पानी डाल दिया है और अब मैं इसको बॉयल करूँगी। तो आप चाहें तो रात भर के लिए मेथी को भिगो सकते हो, अगर आपने भिगोया नहीं है तो आप इस तरह से इसको बॉयल कर सकते हो। पानी थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में रखनी है क्योंकि जो मेथी होती है वो काफ़ी ड्राई होती है और उसको पकने में थोड़ा समय लगता है, इसलिए ज़्यादा क्वांटिटी में पानी रखें, इसको तब तक पकाएं जब तक ये थोड़ा गल ना जाए। तो आप देख सकते हो गाइस, मैंने मेथी को बहुत अच्छे से पका लिया है, ये बिल्कुल अच्छे से पक गया है और हाथ से दबाने से बिल्कुल मैश हो जा रहा है। तो इस तरह से आपको पकाना है। मेथी मैंने पका ली और इसका पानी भी सूख गया है, तो आपको थोड़ा ज़्यादा क्वान्टिटी में पानी रखना है। उसके बाद गाइस आप देख सकते हो मेथी ठंडी हो गई है और इसको दबाने से बिल्कुल भी दरदरी नहीं है, बिल्कुल अच्छे से ये सॉफ्ट पक चुकी है। तो अब मैं इसको और भी चीज़ें ऐड करके इसको मैं पेस्ट बनाऊंगी। तो आप ने अगर मेथी में ज़्यादा पानी डाल दिया है तो पानी को आप टोनर की तरह यूज़ कर सकते हो, उसे रख दीजिए और आप उसे टोनर की तरह डेली लगा सकते हो, या फिर कम क्वांटिटी में पानी है तो इसी मेथी में डालकर आप उसको पीस सकते हो। क्योंकि गाइस मेथी का जो पानी होता है वो भी बहुत ज़्यादा पावरफुल इंग्रेडिएंट होता है हमारे हेयर ग्रोथ के लिए। तो एक क्लीन बाउल मैंने लिया है, उसमें सारा मेथी मैं ट्रांसफ़र कर लूँगी। तो आप इसकी क्वांटिटी देख सकते हो, दो चम्मच मेथी दाने को जब मैंने उबाला तो उसकी क्वांटिटी कितनी सारी हो गई है, लगभग एक बाउल के लगभग ये मेथी दाना हो गया हमारा। तो यहाँ इस तरह से आपको मेथी ले लेना है, अगर आपको क्वांटिटी ज़्यादा लगती है तो आप थोड़ी कम कर सकते हो। तो गाइस इसमें और भी चीज़ें हम ऐड करेंगे। मेथी में पोटेशियम होता है, कैल्शियम होता है और विटामिन ई होता है, साथ ही इसमें प्रोटीन होता है जो हमारे।
जो कि हमारे बालों को मजबूत बनाता है, लंबा बनाता है। उसके बाद मीडियम साइज़ का एक प्याज है, उसका मैंने आधा प्याज मैंने यहाँ पर लिया है। प्याज में प्रचुर मात्रा में सल्फ़र होता है, पोटेशियम होता है, जो कि हमारे बालों का झड़ना रोकता है। तो अगर आपको हेयर फॉल हो रहा है तो आप ये हेयर पैक ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ये हेयर ग्रोथ के लिए भी अच्छा है और बालों के झड़ने को भी बहुत जल्दी से रोक देता है।
तो प्याज को छीलकर मैं इसके छोटे छोटे पीसेस काट लूँगी।
उसके बाद यहाँ पर हमें पंद्रह से बीस ताज़ा करी लीफ ले लेने हैं, यानी करी पत्ता ले लेना है। ताज़ा करी पत्ता अगर नहीं है तो आप यहाँ पर करी पत्ते का पाउडर भी एक चम्मच ले सकते हो। तो सारी चीज़ों को लेकर हमें इसको पीस कर इसका बहुत ही फाइन एंड स्मूथ पेस्ट तैयार कर लेना है। तो फ्रेंड और भी चीज़ें हम इसमें आगे ऐड करेंगे। तो सबसे पहले हम इसको पीस लेते हैं। इसमें जो मेथी दाने का पानी है वही पानी डालकर आपको इसको पीसना है। अगर मेथी दाने में पानी नहीं है तो आप थोड़ा बाहर से पानी दो से तीन चम्मच ले सकते हो। इसका स्मूथ पेस्ट आपको तैयार कर लेना है। तो इसको मैंने पीस लिया, इसका बहुत ही स्मूथ पेस्ट बनकर तैयार हो गया है। तो इसको मैं बॉल में फिर से निकाल लूँगी। तो फिर हमारा ये मेथी दाना का पेस्ट बिल्कुल बनकर तैयार हो गया है। अभी इसमें और भी चीज़ें ऐड करेंगे, इसलिए आप वीडियो स्किप मत कीजिएगा। अभी और भी चीज़ें इसमें ऐड करनी है, इसको कैसे लगाना है और कितनी बार लगाना है, ये सब जानना बहुत ज़रूरी है, इसलिए वीडियो पूरा ज़रूर देखें। तो फ्रेंड आप देख सकते हो पूरा एक बोल हमारा ये मेथी दाना का ये पेस्ट तैयार हो गया है। तो उसके बाद मैंने यहाँ पर एक चम्मच आंवला पाउडर लिया हुआ है। अगर आपके पास फ्रेश आंवला है तो आप मेथी दाने के साथ उसको भी पीस सकते हो। यहाँ पर एक आंवला मेथी दाने के साथ आप पीस लीजिए। उसके बाद नेक्स्ट चीज़ हमने यहाँ पर लिया है एक चम्मच एलोवेरा जेल। आप ताज़ा या मार्केट वाला कोई भी एलोवेरा जेल ले सकते हो। ताज़ा है तो ताज़ा भी आप ले सकते हो, बहुत ही अच्छा होता है हमारे बालों के लिए, बालों को शाइनी बनाता है एलोवेरा जेल, बालों की बहुत अच्छी कंडीशनिंग करता है। सर्दियों में अक्सर बाल बहुत ज़्यादा रूखे सूखे बेजान से हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा बालों की हालत ख़राब हो जाती है, ड्राई हो जाते हैं कुछ लोगों के बाल, तो उनके लिए भी ये हेयर मास्क बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल है। तो ये हेयर मास्क हमारा बनकर गाइस रेडी हो गया है। अभी इसमें एक और चीज़ मैं ऐड करूँगी जो कि हमारे हेयर ग्रोथ को तेज़ी से प्रमोट करता है, साथ ही हमारे झड़े बालों को दोबारा से जल्दी से उगाता है, जल्दी से बालों को लंबा और घना बनाता है। तो ये जो पैक है हमारा फ्रेंड थोड़ा ज़्यादा क्वांटिटी में बन गया है, तो दो लोगों के लिए बनाया है हमने इसको। तो आधा मैं पैक रख दूँगी और आधा जो है मैं उसको यूज़ करूँगी। तो उसमें अभी हम डालेंगे एक चम्मच कैस्टर ऑयल। आप यहाँ पर कैस्टर ऑयल की जगह दो से तीन विटामिन ई कैप्सूल या फिर नारियल का तेल भी डाल सकते हो, लेकिन कैस्टर ऑयल हेयर थिकर के लिए बहुत बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। हेयर फॉल को दूर करने में, बालों को थिक करने में, बालों को लंबा करने में, गंजे सर पे बाल उगाने में कैस्टर ऑयल बहुत बेनिफिशियल होता है। यानी कि अरंडी का जो तेल होता है हमारे झड़े हुए बालों को दोबारा से उगा देता है। अगर सर पे पैचेस पड़ गए हैं, बहुत ज़्यादा एक्सट्रीम लेवल का आपको हेयर फॉल हो गया है, तो भी ये हेयर मास्क आप ज़रूर ट्राई करें, आपको बहुत बेनिफिट मिलेगा। अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा रूखे सूखे बेजान से रहते हैं तो भी आप इस हेयर मास्क को ज़रूर ट्राई करें। तो एक चम्मच मैं यहाँ पर कैस्टर ऑयल डाल दूँगी।
सारी चीज़ों को हमें यहाँ पर अच्छे से मिक्स कर लेना है और ये हमारा हेयर ग्रोथ पैक बनकर रेडी हो गया है। तो ये हमारा फेन्यूग्रीक एंड करी लीफ का हेयर ग्रोथ पैक बनकर रेडी है गाइस। तो आधा मैंने रख दिया और आधे में मैं यहाँ पर कैस्टर ऑयल डाल रही हूँ। इसे अच्छे से मिक्स कर देना है। आप चाहें तो इसकी कंसिस्टेंसी को थोड़ा सा और पतला कर सकते हैं। वैसे इसकी कंसिस्टेंसी मुझे बिल्कुल ठीक लग रही है, आपको अगर ठीक लगती है तो आप थोड़ा पतला कर सकते हैं। और अगर मेथी दाना बिल्कुल अच्छे से फाइन पेस्ट नहीं बना है तो आप उसको छान लीजिए किसी ऐसे कपड़े के साथ जिससे वो आसानी से छन सके। तो उसे छान लीजिए, इससे जो भी बड़े पार्टिकल्स होंगे मेथी दाने के वही निकल जाएंगे और आपके बालों में नहीं फंसेंगे। तो मेरा जो पेस्ट है काफ़ी स्मूथ है, इसलिए मैं इसको छानूंगी नहीं। तो चलिए जान लेते हैं इसको कब कैसे लगाना है। तो फ्रेंड आपको सबसे पहले अपने बालों को टैंगल फ्री कर लेना है, क्योंकि अगर आप टैंगल्ड बालों में हेयर पैक या हेयर मास्क लगाते हो तो बाल और भी ज़्यादा उलझ जाते हैं। इसलिए सबसे पहले आपको कॉम कर लेना है। कॉम करने के बाद मांग कर करके इस हेयर मास्क को आपको अपने स्कैल्प में लगाना है। <clears throat> सबसे पहले आप इसको अपनी स्कैल्प में बहुत अच्छे से लगा लीजिए और अगर ये ज़्यादा क्वांटिटी में बन गया है तो आप इसको अपनी हेयर लेंथ पर भी अप्लाई कर सकते हो। जिनके बाल बहुत ज़्यादा रूखे और फ्रिजी रहते हैं वह अपने स्कैल्प के साथ साथ हेयर लेंथ पर भी अप्लाई कर सकते हैं। और फ्रेंड इस तरह से आपको अपने स्कैल्प पर लगा लेना है। लगाकर इसको एक घंटे के लिए अपने स्कैल्प पर ऐसे ही छोड़ देना है। आप चाहें तो शावर कैप या वेजिटेबल पॉलीथीन भी इसके ऊपर लगा सकते हो। इसे लगाकर एक घंटे के लिए छोड़ देना है। एक घंटे बाद आपको शैम्पू कर लेना है। तो फ्रेंड्स चलिए जान लेते हैं इसको कितनी बार लगाना है। अगर आपको गाइस बहुत ज़्यादा हेयर फॉल हो रहा है, आपके सर पे बहुत बड़े बड़े पैचेस पड़ते जा रहे हैं, बिल्कुल आपका सर खाली होता जा रहा है, तो आप इस हेयर मास्क को वीक में तीन बार ज़रूर लगाएं। विंटर है तो विंटर में आप इसे तीन बार नहीं लगा सकते तो दो बार आप इसको ज़रूर लगा सकते हो। लेकिन जो लोग दो बार नहीं लगाना चाहते, किसी भी कारण से अगर दो बार नहीं लगाना चाहते तो वीक में एक बार भी अगर आप इसको लगाते हो तो आपका जो हेयर फॉल है काफ़ी हद तक कंट्रोल होने लगता है। तो इसको वीक में एक से दो बार आप ज़रूर अप्लाई कीजिए और गर्मियों में लगा रहे हो तो वीक में तीन बार आप इसको ज़रूर अप्लाई करेंगे। इस बहुत ही गजब का हेयर ग्रोथ आपको देखने को मिलेगा। और गाइस इस हेयर मास्क की सबसे अच्छी विशेषता ये है कि इसे महिलाएं या पुरुष या बच्चे कोई भी लगा सकते हैं। छोटे बच्चों को भी आप लगा सकते हो, लेकिन फिर आपको मौसम का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। छः साल से ऊपर से लेकर बाकी के सभी बच्चों को आप ये लगा सकते हो, लेकिन सर्दियों में तो आप बिल्कुल भी बच्चों को ये हेयर मास्क ना लगाएँ। अगर आपके बाल बिल्कुल भी नहीं बढ़ रहे हैं तो आपके बालों का जो लेंथ है वो बहुत तेज़ी से बढ़ने लगेगी, बाल चमकदार होंगे, बाल बहुत ही सॉफ्ट होंगे, मैनेजेबल होंगे। बाल बहुत रूखे सूखे बेजान रहते हैं तो बाल सॉफ्ट होंगे और बालों में बहुत अच्छी चमक भी आएगी। तो अगर आपके बाल बहुत ज़्यादा ड्राई रहते हैं तो इसमें एलोवेरा की क्वांटिटी आप ज़्यादा डालें, दो से तीन चम्मच आप यहाँ पर या चार चम्मच भी आप यहाँ पर एलोवेरा जेल डाल सकते हो। इससे बाल बहुत ही सॉफ्ट और सिल्की भी होंगे। फ्रेंड ये आपके बालों की लगभग सारी प्रॉब्लम्स को दूर कर देता है।
साथ ही इस हेयर मास्क में हमने डाला है
आंवला पाउडर, आंवला जो होता है उसमें विटामिन सी प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, जो हमारे सफ़ेद बालों को फिर से काला कर देता है और हमारे बालों में एक नेचुरल बहुत ही खूबसूरत सा कलर हमेशा के लिए बना के रखता है, बालों का झड़ना रोकता है और झड़े बालों को दोबारा से उगाता है और हमारे बालों को हमारे स्कैल्प से बिल्कुल मजबूत बना के रखता है। सो गाइज, ये था हमारा curry and fenugreek hairgrowth mask. I hope कि आपको आज का ये वीडियो पसंद आया। वीडियो ज़रा भी हेल्पफुल लगा तो प्लीज़ वीडियो को अभी लाइक कर दीजिए और चैनल अभी तक SUBSCRIBE नहीं किया तो प्लीज़ चैनल SUBSCRIBE करके बेल आइकन को जरूर दबाएं, ऑल ऑप्शन को भी सिलेक्ट करें इस तरह की यूजफुल वीडियो देखते रहने के लिए। इसके अलावा आपका कोई भी सवाल है वीडियो से रिलेटेड या किसी भी तरह की आपको स्किन हेयर से रिलेटेड प्रॉब्लम है तो हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें, हम उसका ज़रूर रिप्लाई करेंगे गाइस। सो फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks watching, take care, bye bye.